हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Hpkalerts में। तो आज हम करने वाले हैं टेम्पल्स इन हिमाचल प्रदेश। तो आज के हमारे जो क्वेश्चन रहेंगे वो टेम्पल्स इन हिमाचल प्रदेश से रहेंगे। तो हिमाचल प्रदेश में जितने भी टेम्पल से रिलेटेड क्वेश्चन हैं जो कि प्रीवियस एग्ज़ाम में आ चुके हैं या आ नेक्स्ट आने वाले एग्ज़ाम में आ सकते हैं, वो सभी हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें।
सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, भीमा काली मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये मंदिर सराहन शिमला में स्थित है। चौरासी मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये मंदिर आपका जो है भरमौर चंबा में स्थित है। हिडिंबा देवी मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये मंदिर जो है आपका ये मनाली कुल्लू में स्थित है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, हाटकोटी मंदिर किस जिले में स्थित है? तो ये जो मंदिर है आपका ये हमारे शिमला में स्थित है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हिमाचल प्रदेश में भूतनाथ मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये भूत भूतनाथ मंदिर जो है ये हमारे मंडी में स्थित है। अब हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन है, आठवीं शताब्दी के किस मंदिर को हिमाचल प्रदेश का अजंता कहा जाता है? तो ये ताबो मठ को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन is, Markandeya मंदिर किस जिले में स्थित है? तो मार्कंडेय मंदिर जुखाला जो कि बिलासपुर जिले में है वहाँ स्थित है और यह मंदिर स्नान करने के लिए भी प्रसिद्ध है। जांगी और लिम्पा बौद्ध स्थल कहाँ पर स्थित है? जांगी और लिम्पा बौद्ध स्थल जो है ये लाहौल स्पीति में स्थित है। हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर लोमेश ऋषि का एकमात्र मंदिर है? तो लोमेश ऋषि का मंदिर ज़्यादातर लोगों को पता ही होगा, ये हमारे रिवालसर मंडी में स्थित है। वहाँ पे रिवालसर झील भी है। ज्वालामुखी मंदिर में किसने सोने का छत्र चढ़ाया था? तो ये अकबर ने चढ़ाया था। कामाक्षा देवी मंदिर किस जिले में स्थित है? तो ये मंदिर जो हमारे करसोग में स्थित है। चलिए अगले क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट is Mrikula देवी मंदिर किस जिले में स्थित है? मृकुला देवी मंदिर लाहौल स्पीति में है। हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर सूर्य मंदिर स्थित है? तो ये नीरथ शिमला में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, दसवीं शताब्दी के किस मंदिर में बौद्ध जो किस बौद्ध मंदिर में उत्सव हाल ही में मनाया गया? तो ये आपके पास जो है रिब्बा किन्नौर में मनाया गया। हाटकोटी मंदिर किस जिले में स्थित है? तो यह मंदिर शिमला जिले में स्थित है। नेक्स्ट इज़ बाबा रुद्रू और जोगी पंगा डेरा किस जिले में स्थित है? तो ये जो है आपके पास ये ऊना में है। प्रसिद्ध परशुराम मंदिर कहाँ पर है? तो आपका परशुराम मंदिर तो रेणुका सिरमौर में है। तारना, जो टारना मंदिर है वो किसने बनवाया था? जो टारना मंदिर जो मंडी में है उसकी बात कर रहे हैं, ये हमारे श्याम सेन ने बनाया था। महमूद गजनवी ने कांगड़ा के किस मंदिर को तोड़ा और लूटा था? तो ये क्वेश्चन आपके पास बहुत बार आ चुका है प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस में। तो ये ब्रजेश्वरी मंदिर जो कांगड़ा में है वो उस मंदिर को महमूद गजनवी ने तोड़ा और लूटा था। माता बाला सुंदरी मंदिर कहाँ पर है? तो ये मंदिर त्रिलोकपुर सिरमौर में है। नेक्स्ट इज़ बौद्ध भिक्षु पद्म संभव का मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर है? तो ये रिवालसर पर है, जहाँ पे रिवालसर लेक भी है। Next is Masroor rock cut मंदिर कांगड़ा की किस तहसील में स्थित है? ये आपको पता होगा कांगड़ा में रॉक कट टेम्पल है, तो ये देहरा गोपीपुर इस नामक स्थान पे स्थित है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। लक्ष्मी नारायण मंदिर चंबा में कितने मंदिरों का समूह है? तो जो लक्ष्मी नारायण मंदिर जो चंबा में है ये छः मंदिरों का समूह है। रॉक कट मंदिर जिसे हिमाचल प्रदेश का अजंता कहते हैं कहाँ पर स्थित है? तो ये मसरूर कांगड़ा में स्थित है। अभी हमने एक क्वेश्चन किया था एक सिमिलर। तिब्बती मोनेस्ट्री कहाँ पर स्थित है? तो ये धर्मशाला मैक्लोडगंज में स्थित है। नेक्स्ट इज जाखू मंदिर किस देवता के लिए प्रसिद्ध है? तो ये हनुमान जी के लिए प्रसिद्ध है और यह मंदिर शिमला में है। चंबा जिले का शक्ति देवी मंदिर किसने बनवाया था? तो ये मेरू बर्मन या मेयर मारू बर्मन बोलते हैं उसको, उसने बनवाया था, जो चंबा का शासक था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट इज जिला कुल्लू के निरमंड में कौन सा मंदिर स्थित है? तो जिला कुल्लू के निरमंड में जो है आपके पास परशुराम मंदिर स्थित है। नेक्स्ट इज जुब्बल पाटी का हाटेश्वरी मंदिर किस शैली से बना है? तो ये पिरामिड शैली का बना हुआ है। चिंतपूर्णी मंदिर किस जिले में स्थित है? तो यह मंदिर ऊना में स्थित है। मनाली का डूंगरी मंदिर किस देवी को समर्पित है? तो वह मंदिर जो है देवी हडिम्बा माता को समर्पित है। अवलोकितेश्वर मंदिर लाहौल में किस स्थान पर है? तो यह मंदिर जो है उदयपुर में है। चंडीगढ़ के समीप मनसा देवी मंदिर किस पहाड़ी रियासत के अंतर्गत आता था? वो सिरमौर के अंतर्गत आता है। तरफ चलते हैं। मंडी में कितने मंदिर माने जाते हैं? तो मंडी में लगभग जो है आपके पास इक्यासी मंदिर जो हैं माने जाते हैं। मंडी में अन्य मंदिर भी हैं पर जो मेन मंदिर हैं वो इक्यासी माने जाते हैं।
नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश में नगर शैली का सबसे पुराना मंदिर जो कि आठवीं सदी में बना है वो कौन सा है? वो है मसरूर मंदिर कांगड़ा में। पंद्रह मंदिरों का समूह है ये। किरातों की राजधानी में कौन सा मंदिर तेरहवीं सदी में बना जिसका उन्नीसवीं सदी में संसार चंद ने पुनरुद्धार करवाया था? तो यह बैजनाथ का मंदिर, मतलब बैजनाथ में जो शिव मंदिर है वो है। नेक्स्ट है चंबा का गौरी शंकर मंदिर किसने बनवाया था? तो यह मंदिर जो है युगांकर बर्मन, शैल बर्मन के पुत्र ने बनवाया था। नेक्स्ट इज कौन सा मंदिर चंद्रभागा नदी की वादी लाहौल स्थिति में है, स्थित है, जिसका निर्माण आठवीं सदी में ललितादित्य ने किया था? तो यह त्रिलोकीनाथ अवलोकितेश्वर मंदिर जिसे पद्म संभव ने बौद्ध मंदिर का रूप दे दिया था वो है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। त्रिलोकीनाथ मंदिर को मंडी के राजा अजवर सेन की महारानी सुल्ताना देवी ने किस वर्ष बनाया था, बनवाया था? तो ये 1520 ईस्वी में बनवाया था। सांपू के सबसे अच्छे चित्र किन मंदिरों में खोदे गए हैं? तो ये पंचवक्ता मंदिर में खरी खोदे गए हैं। नेक्स्ट इज रिनचान सांगपो ने सत्रह वर्ष में तीन बार भारत की यात्रा के दौरान ताबो, कनाम, गेमोर और धनक्कड़ सहित कितने बौद्ध विहार बनवाए? तो उसने बनवाए थे 108। स्पीति वादी का सबसे बड़ा बौद्ध विहार कौन सा है जो स्पीति नदी के बाएं तट पर किब्बर और काजा के बीच स्थित है और यह ग्यारहवीं सदी में निर्मित है? तो ये है की गोम्पा। की गोम्पा किस वर्ष डोगरा हमले में आग से क्षतिग्रस्त हुआ था? तो यह अठारह सौ चौंतीस ईस्वी में क्षतिग्रस्त हुआ था। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इतने ही क्वेश्चन करेंगे, बाकी क्वेश्चन हम बाकी का पार्ट जो है इसका नेक्स्ट वीडियो में करेंगे।
तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। बाकी के क्वेश्चन हम सेकंड पार्ट में करेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें।
तो आप इसको अच्छे से रिवाइज़ कर लो।